हेलो, इस वीडियो में आज हम ColumnFunction के बारे में, ColumnsFunction के बारे में, RowFunction के बारे में और RowsFunction के बारे में जानेंगे। तो इसको करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे फार्मूला टैब पे जाएंगे। इसके बाद लुकअप एंड रेफरेंस के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे COLUMN, COLUMNS, ROW और RowsFunction को यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम ColumnFunction को करेंगे। तो ColumnFunction हमें COLUMN के रेफरेंस को बताता है। तो यहाँ पे हम ColumnFunction को करते हैं। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, इक्वल टू के बाद यहाँ पे ColumnFunction यूज़ करेंगे। यहाँ पे COLUMN लिखा, ये COLUMN यहाँ पे नीचे आ जाएगा। यहाँ पे एक COLUMN है, एक COLUMNS है। COLUMN पे यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया है रेफरेंस। तो सपोज करो यहाँ पे हम रेफरेंस नहीं लगाएंगे, यहाँ पे ब्रैकेट को बंद कर देंगे। ये ब्रैकेट बंद की, यहाँ पे वैल्यू क्या शो करेगा, तो ये वैल्यू हम यहाँ पे टू शो करेगा, क्योंकि ए ये फर्स्ट COLUMN है, बी ये सेकंड COLUMN है। तो हमने यहाँ पे कोई भी रेफरेंस नहीं दिया है, तो यहाँ पे ये जो वैल्यू शो करेगा ये हमें यहाँ पे टू शो करेगा। ये देखो एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे टू आ गया। सपोज करो हम यहाँ पे ई COLUMN में है और सेवेंटी एट यहाँ पे क्लिक किया, तो इससे क्या होगा, ये हमें COLUMN का रेफरेंस बताएगा कि हम किस COLUMN में हैं। तो इसको यहाँ पे करेंगे, यहाँ पे डबल क्लिक किया, यहाँ पे COLUMN और यहाँ पे ब्रैकेट, इसके अंदर हम लिखेंगे रेफरेंस सेवेंटी एट यहाँ पे हमने क्लिक किया, तो ये सेवेंटी एट किस COLUMN में है, ये देखो ए वन, ये B two, C three, D four और ई फाइव यहाँ पे COLUMN में है। तो जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये फाइव आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि जहाँ पे हमने क्लिक किया हुआ है उस ये COLUMN का रेफरेंस बताएगा कि हमने किस COLUMN पे क्लिक किया हुआ है। इसके बाद अगला जो फंक्शन है वो है COLUMNS। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे COLUMNS, ये देखो COLUMNS यहाँ पे नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, यहाँ पे COLUMNS आ गया। अब हम यहाँ पे आगे दिया गया एरे, तो एरे यहाँ पे हम COLUMNS यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं। ये देखो यहाँ पे हमने ये इसको सेलेक्ट किया, ये देखो सी से लेके ई तक हमने यहाँ पे तीन COLUMN यहाँ पे सेलेक्ट किए हुए हैं। सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे।
ये ब्रैकेट बंद की, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे हमने ये जो तीन COLUMN सेलेक्ट किए थे ये यहाँ पे तीन यहाँ पे आ गया। तो COLUMNS में क्या होता है, जितने COLUMN हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं उतनी वैल्यू यहाँ पे आ जाती है। इसके बाद अगला फंक्शन है ROW FUNCTION। तो ROW FUNCTION में हमें ये ROW के रेफरेंस को बताता है। यहाँ पे हम इस फंक्शन को करेंगे, यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे ROW ये लिखेंगे। ये देखो ROW, ये ROW यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे रेफरेंस दिया गया है, लेकिन यहाँ पे हम रेफरेंस नहीं लिखेंगे और इसके बाद ब्रैकेट को बंद कर देंगे। तो बंद करने पे ये हमें कौन सी ROW बताएगा, ये देखो यहाँ पे ये ROW नंबर 12 यहाँ पे दिया गया है, तो ये ROW नंबर ये आ जाएगा। यहाँ पे एंटर प्रेस किया, ये देखो एंटर प्रेस किया तो ROW नंबर ये 12 यहाँ पे आ जाएगा। अगर हम यहाँ पे ROW के रेफरेंस को देते हैं तो उसी ROW के रेफरेंस को ये यहाँ पे शो करेगा। फिर डबल क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर हम यहाँ पे ROW के रेफरेंस को देते हैं। सपोज करो हमने ये 49 सेल है, यहाँ पे क्लिक किया, तो ये किस ROW पे है, तो यहाँ पे जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो ये 5 ROW पे है, ये देखो यहाँ पे 5 ROW है और ये 49 इस ROW पे है। इसके बाद अगला है ROWS FUNCTION, यहाँ पे क्लिक किया और क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद यहाँ पे ROWS यहाँ पे नीचे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया, यहाँ पे ROWS FUNCTION आ जाएगा। इसके बाद एरे, तो एरे पे सपोज करो हमने यहाँ पे ये ROWS सेलेक्ट की हुई हैं, ये देखो यहाँ से लेके यहाँ तक, तो ये कितनी ROWS हैं, ये 1 2 और ये 3 ROWS हैं। ये हमने यहाँ पे सेलेक्ट की, तो ROWS में जितनी ROWS हम सेलेक्ट करेंगे उतना नंबर यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो, इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की। इसके बाद जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो 3 आ जाएगी, क्योंकि हमने यहाँ पे 3 ROWS को सिलेक्ट किया हुआ है। ये देखो 1 2 3, ये देखो एंटर प्रेस किया तो एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे 3 आ गया। तो इस तरह से हम इन फंक्शन को यहाँ पे कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने column, columns, row, rows function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।